दिगज राजेश खना पर यह क्या बोल गी वहीदा रह्मान कहा वे अपने दौर के सबसे बुरे और कमजू सेक्टर गुजरे दौर की सबसे मशूर एक ट्रेस रही वहीदा रह्मान ने एक शो के दोरान बॉलेवुड के पहले सुपरस्टार राजेश खना के बारे में चौकाने वाली बातें कही है वहीदा रह्मान दौरा अपने दौर को याद करते हुए अपने सबसे अच्छे और सबसे बुरे को स्टार्स के बारे में बात की है रह्मान ने कहा कि राजेश खना बॉलिवुड में सबसे अधिक दुखी कर देने वाले अभी नेताओं में से एक थे और वेह बेहत कमजूस भी थे हर बार जब कोई पैसे के बारे में बात करता था तो वेह बस टाल कर गायब हो जाया करते थे और वेह सेट पर हमेशा देर से आने के लिए जाने जाते थे वह हर शूटिंग के लिए घंटों देरी से आते थे सुबह की शिफ्ट हो तो विह दोपहर तक सेट पर पहुँचते थे बता दें कि एक शो के दोरान कई सारे सिग्मेंट थे जहां होस्ट जय भानुशाली द्वारा उनसे कई सवाल पूछे गए हैं और ऐसे में उनसे जब एक उनके दोर के भुरे एक्टर के बारे में पूछा गया तो उन्होंने राजेश खन्ना के बारे में यह सब कहा आगे शो में ऐसा ही एक सिग्मेंट एक्टर को उसकी विशेष्टा के आधार पर चुननेक था और वहीदा ने एक के बाद एक अलग-अलग नाम इस दोरान लिये। उनके मताबीक शर्षी कपूर एक बहुती सुन्दर और उदार व्यक्ति थे जबकि शमी कपूर जी सेट पर सबसे कुला और मस्तिंग खोर इंसान हुआ करते थे।